खूर ताकानि दर्शक वल्लब आजकुमार, मालवा की और से आप सभी के लिए दिवाली के उपहार लाया हूँ, स्विकार करें और आप मैंने खेट के मुख्य बाजार पर दिपोत्सव का भी आयोजन किया है आप सभी साधा रामंत्रित है पृथिवलब जी, मूर्ती का कारे संपन हो गया जी या, बस आखरी चरण में जब तक दिपोत्सव का शुभारम होगा, मूर्ती का नावरण की तयारी भी हो जाएगी लाजकुमारे, माने खेट में दिवाले की परंपरा ना होते हुए भी आपने मेरे शब्दों का मान रखा, अनुमती दी उसके लिए एक बार फिर आपका आभार प्रकट करना चाहता हूँ इस राज महल से जो भी शरीक होना चाहता है उसे पूरी अनुमती है अगर आपकी आज्या हो तो विपोटसव की तैयारियों में आज परिवार के सदस्यों का सहयोग ले सकता हूँ जी, कोई प्रतिबंध नहीं अपनी सुएच्छा से जो भी सहयोग करना चाहता है कर सकता है जी धन्यवाद राज कुमारे महाराज तैलब राज को भी अमंत्रित करना था कहां मिलेंगे फे रित्वी बल्लब को आप पर ऐसे हमला नहीं करना चाहिए था आपके जख्म को देखकर हमें दुख हो रहा है तैलब राज मुझे मेरी जख्मों की परवा नहीं है इनका दर्द तो मुझे मेरे होने का एहसास दिलाता है दर्द तो इस बात का है कि परित्वी ने मानेखेट के मान को जख्मी किया है उसकी शान को लहुलुहान किया है नहीं पराज इस बात से ये प्रमानित होता है कि पृत्वे ने मानिखेट की शराफत का उसकी महमान नावाजी का गलत फाइदा उठाया है इशारा किस हवर है आपका? तेलब राज आपने बच्पन में गिद और बिलाड की कहानी तो सुनी होगी गिद बुड़ा हो गया था तो चिडियाओं ने उसे अपने बच्चों की देख भाल के लिए रख लिया बदले में उसे खाना दिया करती थी वो भी बच्चों की रक्षा अपने प्राण को दाव पे लगा कर करता था फिर एक दिन एक बिलार आया पहले तो उसे गिद ने भगा दिया फिर उसने एक तरखीब लगाई और गिद से दोस्ती की उसका विश्वास जीता और थीरी थीरे बच्चों का शिकार करने लगा एक दंग चिडिया को गिद पे शक हुआ और उसने गिद की हत्या कर दी कहानी याद है आपको इस कहानी का यहां क्या संदर्व है चल करने वालों पर विश्वास करने से अपनी हानी होना निश्चित है और पृत्वी वल्लब के कुल का इतिहास ही चल पून रहा है महाराज यह तो उसने अभी अपनी पहली चाल चली है पहला वार किया है मैंने समझाया उसे कि तुम एक महमान हो महमान की तरह रहो हमारे हाँ महमान को भगवान के समान माना जाता है अपना आच्रन देवताओं की तरह रखो तुम जो ये मनमानी कर रहे हो ये अगर महराज को पता चलेगी तो ये बात उन्हें अच्छी दे लगे लेकिन उसने मेरी बात नहीं सुने उसने तो हद पार कर दी कहने लगा कि कहने लगा कि सिंगासन पर बैठे महरों से ड़ता नहीं है मालवा तेला पराज एक बात तो होता है कि भलाई माने खेट में रह कर वो अधिक कुछ ना करे परमाने खेट पर नाचन अवश्य लगाएगा दूसरे राज्यों में जाकर प्रचार करेगा कि मूर्ती बनाई दिवाली मनाई यहां तक कि प्रतिबंध होने के बावजूद गीस संगीत का हयोजन भी किया और माने खेट अपनी मान अपनी परंपरा की रक्षा करने में सामर्थ नहीं है देलब राज उसका यहां पर महुसर मनाने में सफल होना चानलुक के वंज की हार है इसी मेरी सोच मेरा वलोकन है अब देलब राज आप क्या सोचते समझते हैं पता नहीं इसे हमारा तोई की निशकर्श है प्रित्वी को यहां से किसी भी हाल में निजय होकर जाने देना नहीं चाहिए हम आपके साथ है आपको हमारी तरफ से पूरी इस्वतंतर तो है यही तो हम चाहते थे पहले वो मूर्ती ध्वस्त हो की फिर प्रित्वी वल लब भूज तुमने कोई बीड़ा उठाया भिया या केबल मेरी बातों की अवेलना करनी है छाचा लेकिन हमापको यह इस प्रिश्ट्र कड़नेही मांगाय कोई तुमसे यह तो बच्चा है भावुक है तुम्हे सम्जाना चाहिए ना पृत्वी थाचा अपनों की रख्षा करना बच्पना हो गया दार्शनिक्ता का समय नहीं है भुच जो कह रहा हूँ सूच समझ कर कह रहा हूँ इक पोचसफ के बाद याद ये एक पितिन तुम लोग यहां रुके तो मैं बंदा वो अनभव करोंगा जिसों देश्षिक ले यहां आया हूँ वो नहीं होगा आगे का मार्ग मेरे अकेले काई है मित्र तुम्हें छोड़ कर जाने का तो रिदय नहीं है पर तुम्हारे बातों में छुपे हुए सत्यकों में नकार नहीं सकता वो देश्षिक की पूर्ती करना अनिवार्य है इसलिए तुम्हारे सारे आदेशों का मैं पालन करूँगा तुम दुनों चल मार्ग से नहीं जाओगे सुरक्षित नहीं है अंक प्रदेश से जाओगे इस समय भई सुरक्षित मार्ग है इस तरह विदाल होगे अपने चाचा से मेरी उत्तेश पूरती तक मागा नहीं जाएगे कोई रास्ता नहीं दिख रहे कोई उपए नहीं सूच रहा है माँ उपाए है उत्ता तुम यहां और यह क्या बात कर रहे है एक ऐसा उपाए है उसे साप भी मर जाएगा और लाटी भी नहीं डूटेगी तुम जाओ सकते अश्रय तुम जाओ तुम नहीं समच सकते क्या नहीं समच सकता मा जब से गुरकुल से आया हूँ आपको आसू बहा थे देख रहा हूँ और पिताजी को तो अपनी अक्का से फुरसत भी नहीं और कोशा और उसकी मौसी को तो मैं आपकी जिन्दगी से निकान के रहे हूँ आप जिन्ता मत करिये मैं हूना उत्रा तर्टेशे तुम इन मामलों से दो रहा हूँ हाँ मैं अपने दुर भागे के साथ जीलूंगी सत्याशा उम्हारी उमर ही क्या है बच्चा नहीं हूँ मैं बच्चा नहीं हूँ मैं देखे ना राजबवन के रातरी भूज में विष्ष किसने मिलवाया किसी को पता चला नहीं किसी को भनक भी आड़ी किसी को भनक भी आड़ी क्या यूरी किसी की गरवी आमाँ प्रेश एक में रे में नफरत में बरने के व्रेश तुदान को हेन ठीज दोना Cyt पूंट्या रेक्टतर् कराँ है ऑस मैंत प्रेस की अ में डेपழ़ ओका ROinti पिर करूंगा और तब तक करता रहोंगा जब तक सफल नहीं होता वरनाल पुआ ने जो हमारा सारवजनिक मानभं किया है उसका पती शोग भी सारवजनिक होगा और तब जा के हमारे इधर को शान्ती मिलेगी और हमारे मस्तिश को आरा हूं तक स्क्रावजनिक मारे मस्तिश करते है तक स्क्रावजनिक मारे मस्तिश करते है आप किया है? ची वो आप हम बस ये कहने आए थे कि आपकी यात्रा सुखद हो हमने सुना है लंबी यात्राओं में अक्सर स्वास खराब हो जाता है हाँ हो जाता है किन्तु मुझे कुछ नहीं हो मैं काफी बलवान हूं अच्छा लेकिन हम कैसे रिश्वास कर ले? अब ये अफसर नहीं है मेरी बात साबित करने का किन्तु जब अफसर आएगा मेरी बात सत्य साबित भी हो जाएगी और आप हमारी प्रशन सक भी बन जाएगी वो तो हम अब भी हैं हमारी कहने कातात पर है आपकी बातों के लड़ना वड़ना आता है नहीं पता नहीं पर शब्दों के धनी है आप अच्छा ऐसा है कि जो मैं कहता हूँ वो मैं करता हूँ यकीन ना आए तो कभी आजमा के देखी गा आपका ये दोस्त आपके लिए हमेशा तत पर रहेगा किन्तु आपको मेरी आफशकता नहीं आप अकेले ही सबल हैं आप प्यार तो करती ही ना हमसे बोलिये ऐसी बात नहीं है रम है ये आपका रम नहीं है सत्य है आपका सहस आपकी आँखों का नूर है कहा थाना आप शब्दों के धनी है अम में तरनिक भी सहस नहीं है हमाती शेक्र बहबीत हो जाते है शब्दों का जाल बुनकर उसमें से निकल जाना आपको अच्छे से आता है बहबी कहता हूँ भरम है आपका और कुछ नहीं वो कैसे विलास भय सब के मुन में होता है किन्तु उस भय को हमें अपने मुन पर अतिकरमन नहीं कर देना चाहिए अन्याथा वो भय आपका सोभाव बन जाता है और धीरे धीरे आप उसमें अपना आनंड दोने लगते हो एक बार उस भय की आखों में आखे डालकर उसका सामना करके देखिया फिर देखना भीतर से कितना सोतंतर महसूस करोगी है फिर देखना मेरी बाद सोयम ही प्रमानित हो जाएगी तन्यवाद आप मान्य खेट आए बहुत अच्छा लगा आशाय श्रीग्र मिलेंगे क्या हुआ आपको प्रसनेता नहीं हुई आपसे विदा होना अच्छा नहीं लगा शमा करना विलास इस मोर पर तुम्हें में विवा का प्रस्ताथ नहीं तेपाया आप अपने ही महल में यू चुप चुप आकर क्यों गूम रहे हैं अप्पुदा पशन है अपका एक संब्राच से भी अपराद करा देता है अपराद कैसा अपराद अपराद की बातों का उलंखन करने का अपराद पहला प्राज आप मानेखेट के महराज हैं आप पर किसी चीज की कोई बंदिश नहीं है आपका हर फैसला मानेखेट के लिए हुक्म है फिर आपको किस चीज का डर और अगर आज यहां आपको किसी ने इस तरह चुप चुपा कर आते हुए देख लिया तो आपके व्यक्तित उपर प्रशने चनने लग जाएगा जन्ता को क्या संदेश जाएगा आप से मिलना अपशक है बागी सब बेकार है महराज हमें सिर्फ आपका प्यार चाहिए माने खेट की रानी का अधिकार नहीं और आज वही प्यार हमें मजबूर कर रहा है कि हम आपसे एक प्रशन पूछे पूछिए आपके इस नकाप पोश्रूप की वज़ा क्या है अपनी अक्का का सम्मान या फिर उनका डर कोई भी कदम खोद आजादी से नहीं उठा पाती पूछा तुम महराज आपसे एक गुजारिश है अब आप हमसे मिलने तब ही आएका जब जब आप ये फैसला ले ले तब तक हम आपके बगैर जी लेंगे या चलिए ना विलास क्या कर रहा है आप बैठे हैं आपको बताते हैं हम आपसे क्निवेदन करेंगे तब स्वीकार करेंगी आपके कोई बात हमने डाली है आज तक आज हम आपका शिंगार करना चाहते हैं एक तेमान आवरन के उप्लक्षे में यहाँ आई है यहाँ बैठे है विलास हमने हमेशा आपके इच्छा का मान रखा है लेकिन आज हमारी शिंगार करने की कोई अच्छा नहीं है और उस अनावरन में भी हम नहीं जाएंगे क्यों भूआ आपने तो अनमती दी थी कि आपके इच्छा नहीं है? आप उच्छुक नहीं है? नहीं, विलास, हमें उच्छुकता नहीं. आप चली न, हमारी लिए? विलास हमारी इच्छा नहीं है. वो आप? विलास, हट मत कीजिये. आपको देर हो रही हो कि आप जाएए? वो आम हट नहीं कर रहे हैं, वो मांकरे कर रहे हैं, अब कि बिना समारो फीका लगेगा? विलास उस प्रतिमा को थ्वस्त होना है, यही उसकान थै. आप सभी किसने, आशीश और सहयोग से, मूर्ति का कारे संपन्न हुआ, और इसके लिए मैं आप सभी का सर हिदय आभार परकट करता हूँ. साथ ही यह आशा भी करता हूँ, कि यह प्रतिमा, मान्य खेट में अला और प्रेम की पुनर स्थापना करने में सक्षम होगी. साचेज रहना और मेरे इशारे पर ध्यान देना, जैसे ही इशारा करूँ, इस वोटको की बारिश कर देना, ध्यान रहे, इशारे के बाद ही कारेवाई आरम की जाएगी. जाओ और अब जाकर नजर रखो याओ. रिद्वी वरलब का शत्रू किसी भी शक्ल किसी भी शत्म में हो सकता है, और अफसर पाते ही आगात कर सकता है. इसलिए हर पेल सजक, सतर्क और सचेत रहना होगा, किसी भी प्रकार की भूल नहीं होने चाहिए. हर इंसान हर गतिविदी पर नजर रहे और और आसपास की जगह होगा. इसलिए कोई चूप नहीं होने चाहिए. अपना बस्तान ग्रहन करें. नाच मारी विलास, स्वागत है आचाहरे. आचाहरे विन्या दिद्या जी, मानिकेट नरेष्ट एलप राज, राजकुमाने मिलनाल और समझ सहवा सदों का, मैं अभार व्यक्त करना जाहता हूं. कि उन्हों ने इस दिपोट्सव के आयोजन के अनुमती दी. मैं, मालवा पुत्र पृत्वी वल्लब, बड़े हर्श के साथ, आप सभी का इस दिपोट्सव में स्वागत करता हूं. और मूर्ति का नावरन, राजकुमारी मिलनाल के आने के पश्चात ही होगा. राजकुमारी मिलनाल के आने के संभावना नहीं है. आप चिंतितना हो विलास, वे आएंगी. अब हमारी बात समझ नहीं रहे. हमने उनसे आने का आगरे किया था. किन्तों उन्होंने हमें बेना कोई निश्चीत उतर दिये, यहां भेज दिया. वो नहीं आएंगी, हम जानते हैं उन्हें. और हमें नहीं लगता हमें उनकी प्रतीक्षा करने चाहिए. आपकी बुआ के लिए आपकी चिंता समझ सकता हूं. क्युंतों मेरा विश्वास है, वे अवश्या आएंगी. और अगर वो नहीं आएंगी तो कि प्रतिमा का अनाफरिन नहीं होगा? नहीं आएंगी तो, संधे का तो कोई प्रश्णी नहीं है विलास. विश्वास है मेरा, अवश्या आएंगी वे. मुहमेद अप्रत्याक शूप में उनकी अरूपची देख रही है इस विश्वास का कोई विश्यश कारण? विश्वास आस्था से आता है विलास और कभी-कभी विश्वास के पीछे कोई तर्क या कारण नहीं होता है बस केवल विश्वास होता है झाल झाल स्वागत दनाओ ये किसकी प्रतिमा बनाई है आपने? बस कुछ समय और शेश है एक बार महाराज तैलप राज और राजकुमारी निर्णाल पधार जाएं फिर सब कुछ गयात हो जाएगा घ्लनम राज से बहुत कुछ सुना है आपके विशेम वराद ऐसे प्रात्ना करती है कि वो आपकी नेक इच्छा पुरी करें शुब कामना के लिए धन्यावाद आईए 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 आपके सही हम और धहर की, हम प्रशनशा करते हैं। इंतु अधिक प्रदीक्षा करना श्रे कर नहीं होगे। मिनाल को हम अच्छी तरह से जानते हैं, और तैल अब को भी। मिनाल कभी यह उत्सभ नहीं मना पाएगी। उसके लिए ये दिन हम आवस्या की रात की तरह केवल अन्हेरे का प्रदीख है। दुख का प्रतीख है यही करने तो आया हूँ आजारे यही तो उद्देश्य है अधेरे से रोशनी की ओर लेकर जाना है अधेरों में फुकरों के अतरिक तोर कुछ नहीं आपकी सोच में दिवित है इतने व्यवधान के बाद भी आप आशा नहीं छोड़ते हैं परादे आपकी मनो कामना भून कर देश पून हमें नहीं लगता कि हमें राज कुमार इम्रिनाल के और का दिक्षा करने चे जिनकी अनुमती से कारे संपन हुआ है उनके बिना अना अवरन तो संबाब नहीं मुझे प्रतीत होता है कि वह नहीं आएंगे आवश्या आएंगे आवश्या आवश्या काट chemical के दुएब आएंगे रहीं आवश्या काट कुमार आवश्यास आवश्याодव रहीं आवश्याव झाल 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 आभार आने के लिए विश्वास था मुझे और मेरा विश्वास विजयी भी हुआ स्वागते स्वागत राजकुमारी के प्रती मुर्त रूप है उस उद्देश्य का इसके लिए मैं यहां मान्यखेट आया था उपहार है राजकुमारी को मेरे प्रेम का जो मैं उनसे करता हूं समय और काल के परे आप स्वागत झाल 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 प्रित्वी वल्ला ऐसे किया ये तो साहस तुमने इसी प्रतिमा बनाने की सोची भी कैसे तुमने आस किया है तुमने हमारी मर्यादा का हमारे अधित्य का ये प्रतिमा को ठ्याने कारवास में अधित्य को एसको सजा मिलेगे प्रित्य वल्लाब्र ने सीमा का अभचारिक्ता का उ्लंगन किया है ले जाएं को कारवास में और इस प्रतिमा को ध्वस्त करने का प्रबंद कर हो आप जाये जितना विम खोले राजकुमारी ये प्रतिमा हम दोनों का वो सत्या है जिसे आप शीक्र स्विकार करेंगी ग्रसित कर दो कर दो प्रित्वी का वल्लब अब कारावास का वल्लब है बस बदी गर्क्षण भर के लिए बंदी बना दे तो विशाद मत करना नेकी से अगर नाम हो जाए तो गुमान मत करना क्योंकि सूर्य का ताप सदा एक सा नहीं रहता चंद्रमा की कलाएं हर रात बदलती है समय सबका बदलता है अवसर सबको मिलता है आवनाएं भी बदलती हैं आपकी भी बदलेंगे विश्वास भी है और प्रतीक्षा भी किन्तु हमें दुख है कि आपकी ये प्रतीक्षा कभी पूरी ही नहीं होगी तहला प्राज शत्रुता से नहीं मित्रता से प्रतिशोच समाप्थ होता है और यदी मेरे प्राणों की आहूती इस द्वेश की अगने की पूर्णा हूती है ठीक मुझे इस विकार है किन्तु मेरी एक ही इच्छा है हम आलवा और मान्य खेट के बीच मित्रता हो, शान्ती हो प्रेम हो प्रेम है हमें मालवा के विनाश से आपके कुल के सरविनाश से मित्रता और शान्ती का ये पचार अपने मन से त्याग दीजे पृत्वीवल लब परना शान्ती आपकी आत्मा को भे नहीं मिलेगी मालवा के नियती में सिर्फ और सिर्फ मानने खेट की अधीनता लखी है मित्रता का नहीं अपनी मृत्यू का विचार करो मित्वीवल लब हम बस तुम्हारी अंथे मिच्छा जानने आएं मौत तो सब की तैह है इस मौत में भी आनन्द आये जो हमारे हातों से आये राजकुमारी मृणाल मुझपे अंतिम वार करेंगी यही मेरी आकरी इच्छा है